अइसे ट्रमेशन आ पर करने की एक शूटी सी ट्रिक हैं तो आए उसको जानते हैं पहले मैं जो इन्फॉर्मेशन आपको दे रखी है उसको मैं आपर लह रहाँ A P plus C plus B C plus A plus C A plus B is equal to 1 ठीक है यह information हमको दे रखी है हमें इसकी value निकाल ली है तो हम क्या करेंगे कि C is equal to 0 मान लेंगे याँ पर मतलब A B और C मैंसे कि C एको 0 मान लेंगे याँ ठीक है तो C को 0 मान लेंगे यह 0 हो गया ठीक है वह यह क्या हो गया यह हो गया A by B plus B by A is equal to 1 ठीक है इसको तोड़ा सा sort कर लेते हैं A square plus B square A मिले पहुंच जाएगा तो A square plus B square is equal to A B और यहाँ से में मिल गया A square plus B square minus A B is equal to 0 ठीक है यह हमें मिल गया इससे हमें इस चीज़ यहाँ आ सकती है कि A Q plus B Q की value क्या होती है A plus B एक bracket में और दूसरे bracket में A square plus B square minus A B जब A Q plus B Q आप expand करोगे तो आपको यह मिलेगा इसकी value 0 है it means A Q plus B Q is equal to 0 इसकी value 0 हो जाएगी ठीक है यह हमें यहाँ से मिल गया क्योंगे इसकी value 0 है अब यह 0 हो गया तो आइए अब आते हैं इस पर ठीक है तो friends हमें इसकी value निकाल ली है C is equal to 0 यह हमने माना था और हमने निकाला है A Q plus B Q is equal to 0 ठीक है तो पहले हम C की value जो रखते हैं तो यह 0 हो गया और यह क्या आगा A square plus B plus B square plus A ठीक है अब इनका cross multiplication तो यह हो गया A Q plus B Q बाया A B हमने निकाला कि A Q plus B Q 0 के equal है तो इट मींस जो numerator है वो 0 हो गया तो इसकी पूरी value कितनी हो जाएगी 0 तो जो इसकी value है यह कितनी हा गई गई तो ऐसे questions को paper मा आपको ऐसे solve करना है ठीक है friends यह होती है अनकी trick solve करने की Thank you топ यह है जो है सबूती है ऐसकी हाए़ उनकी को amorphosed